आरपी भारत तेवल ख़बर है और कुछ नहीं नवश्कार मैं गूँ अंजली आरपी भारत मैं आपका स्वागत करती हूँ तो चले शुरात करते हैं आज किसी खास ख़बर से केंद्र सरकार के क्रशे कानून के खिलाफ के सानों ने आज भारत बंद बुलाया जिसका असर पूरे रामगर जिले में देखने को मिल रहा है बंद समर्थकों ने आज सुबा से ही कई जगाओं पर सड़क जाम की जिससे आवाजागी पूरी तरह से ठब दिखाई दी कई राजनेतिक दलों के लोग सड़क पर उतर कर केंद्र सरकार के विरुध कर रहे प्रदाशन भारत बंद के दौरान किसी तरह की अप्रिय घटना ना हो इसके लिए जिला प्रशासन एवं सभी थाने की मुस्तेरी देखने को मिली जारखंड के रामगर से जय प्रकाश के रिपोर्ट कर रहे हैं सभी भी पत्री के लेक लोग और किसानों किसका समर्थन साथ में कर रहे हैं और इकठे हो करके यह विरोज परदाशन कर रहे हैं और साथी जिस तरह से देखा जाता है कि हर वो संस्थाट जैसे हम कर सकते हैं कि एर इनिया, इलाई सुदाइंग इन सभी को इस तरह से निजी करन किया गया उसे प्रकाश अब सरकार यहां के किसानों को पूझे पत्यों के हाथ में बैच करके इन लोगों को वो दर्द देना चाहते इनकी दूख और दर्द को सुनने के बजाए, इनकी आवाज को दबाने का प्रयास ये केंद्र की भात्ता सरकार कर रही है, जिसके विरोज में हम सभी पार्टी के लोग यहां पर उत्रे हैं और हर जड़ा चक्का जाम है, पूरे भारत बंद है मोदी सरकार होस में हाँ! कर पाँ पास्मे को लेकर बुरे भारत बंदी का आवान क्या गया था जिसको लेकर आज हम लोगोंने यहाँ पर दुल्यपर के कुळिशोक में किसानों को समत्तर में आज कारस्पाहटी के निदस पर आज यहाँ पर रोड जानती हैं और वंद्ध करते हैं कि जो जो पिसान फ बिल जो लायागा है, गरीब किसानों के हित्म नहीं है, ये आदानी आवानी को लाप पोचाने के लिए बिल लाया गया है, इसलिए हम लोगों ना आज यह आपर किसानों समर्तम यह पर रोट जाम किया है। इसलिए किसान बिल